आपने देखा पिछले छह महीने के अंदर बिटकॉइन पच्चीस हजार, चौबीस पच्चीस की रेंज चल रही थी सितंबर, अगर मैं मंथ की बात करूं, और अक्टूबर का प्रेडिक्शन हम ऑलरेडी कर रहे थे अगस्त सितंबर में, जैसे मार्केट की सिचुएशन चल रही थी, और अक्टूबर से मार्केट की गाड़ी ट्रैक पे आई और ऐसी ट्रैक पे आई कि बिटकॉइन ने एंट्री लेने का भी मौका नहीं दिया बहुत सारे लोगों को। ये मैं रियलिटी पे बात कर रहा हूँ और ये वीडियो बहुत ज़रूरी है अगर आप crypto से मिलियनेयर बनना चाहते हो, करोड़पति बनना चाहते हो, लखपति बनना चाहते हो या अच्छे रिटर्न्स चाहते हो, ये आपके टारगेट हैं। तो आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि ज़्यादा समय नहीं है। किस चीज़ का किस चीज़ के लिए ज़्यादा समय नहीं है? ज़्यादा समय इस चीज़ के लिए नहीं है कि आप crypto से एनी टाइम अच्छे रिटर्न बना लो, क्योंकि crypto मार्केट आपको एनी टाइम, आप ये नहीं कि आपने दो महीने बाद एंट्री की, चलो भैया अब बनाएंगे, तब आपकी सिचुएशन के आपके अकॉर्डिंग मार्केट नहीं चलेगा, मार्केट अपने ढंग से चलेगा, ठीक है। हो सकता है उस टाइम पे करेक्शन वाले टाइम शुरू हो जाएं। देखो करेक्शन भी आ सकता है, जब टाइम आएगा करेक्शन का तो आ जाएगा, लेकिन मार्केट में ना सेंटिमेंट्स, मार्केट में साइकोलॉजी, बड़े बड़े गेम्स होते हैं, खेल खेल होते हैं, और इन गेम्स को समझना ज़रूरी है। और ये गेम्स कब रुख पलट दें, कब मार्केट बिटकॉइन को एक लाख क्रॉस करा दें, ये कोई नहीं जानता। लेकिन एक लाख डेढ़ लाख बिटकॉइन पहुंचने वाला है अगले कुछ महीनों में, ठीक है। अब वो कब रुख बदल ले बिटकॉइन और कौन सी ऐसी न्यूज़ आ जाए, कौन सा ऐसा सेंटीमेंट क्रिएट हो जाए जो बिटकॉइन को एक डेढ़ लाख पे पहुंचा दे इस साल, और अगले साल में भी दो लाख तीन लाख जाएगा नहीं जाएगा ये टाइम बताएगा। लेकिन ज़्यादा समय नहीं है। आप अगर ये सोच रहे हो कि अभी हम कुछ और कर लेते हैं या अभी आप crypto को ज़्यादा टाइम नहीं दे रहे, तो मैं रियलिटी बता रहा हूँ, बहुत सारे लोगों ने पिछले छः महीने के अंदर सिर्फ बिटकॉइन को देखा है, एंट्री नहीं ले पाए, और कुछ तो एंट्री लेना नहीं चाहते थे क्योंकि बिटकॉइन नीचे चला गया था, आपको पता है 2022 में, और पिछले एक साल में 2023 में बिटकॉइन 24 से 31, 31 से 24 करता रहा सात महीने। तो ऐसे ऐसे खेल किए हैं बिटकॉइन ने कि भैया बहुत सारे लोग खुद ही बाहर निकल जाएं, है ना। ऐसे ऐसे खेल होते हैं, बाहर निकल जाओ बस, और फिर उसके बाद जो उड़ान भरता है बिटकॉइन वो फिर नए हाई तक जाती है, और नए हाई तक ही आई। पिछले छः महीने में चौबीस हज़ार डॉलर से सेवेंटी फोर थाउजेंड डॉलर के करीब लेवल आ गए। ये बहुत बड़े लेवल हैं, पचास हज़ार डॉलर बिटकॉइन के प्राइस बढ़ गए। आप खुद इमेजिन करो, बहुत सारे लोगों ने सोचा भी नहीं था कि नए ऑल टाइम हाई पे पहुंच जाएंगे छः महीने के अंदर हाल्विंग से पहले, है ना। तो मैं बस इतना ही कहूँगा, अगर आप मार्केट को लेके थोड़ा सीरियस हो, फोकस्ड हो, तो जो करना है कर डालो। जहां इन्वेस्टमेंट करना है, जहां मौका मिल रहा है, डिप का मौका तलाश करो, डिप में एंट्री लो। और यही साल है और अगला साल है, ज़्यादा समय नहीं है आपके पास, ठीक है, क्योंकि 2026 में भी कैसा हो और आने वाला टाइम में भी कैसा हो, वो ग्लोबली मार्केट को किस तरह से इम्पैक्ट करेगा। आप ये सोच रहे हो कि अगले बुल रन में रिटर्न बना लेंगे, बना लोगे, लेकिन टाइम कितना निकल जाएगा और कहीं अगले बुल रन में भी आपसे रिटर्न ना बन पाए, आप करोड़पति ना बन पाए, ठीक है, तो टाइम भी निकला और आप करोड़पति भी नहीं बन पाए। देखो, करोड़पति बनना मुश्किल नहीं है, लेकिन उसके लिए थोड़ी सी मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, है ना। crypto भी मेहनत मांगती है, रिसर्च, नॉलेज, ये कुछ ऐसे फीचर्स हैं जिनको अगर आप यूज़ करोगे तो डेफिनेटली आप अच्छे रिजल्ट पा लोगे। तो जो लोग अभी आईपीएल देखने में बिजी है, मैं देख रहा हूँ बहुत सारे लोग, ठीक है, आप देखिए एंटरटेनमेंट ज़रूरी है, लेकिन एंटरटेनमेंट के साथ साथ अगर आप चाहते हो कि आपको एक ऐसा एंटरटेनमेंट भी मिले जो अगले तीन चार महीने में, छः महीने में बिटकॉइन आपको एक लाख से डेढ़ लाख डॉलर दिखाए, एंटरटेनमेंट वो भी एक एंटरटेनमेंट होगा। तो अगर आप वैसा एंटरटेनमेंट चाहते हैं तो आप आईपीएल में बिजी रहिए, ठीक है। और अगर आप वैसा एंटरटेनमेंट के साथ साथ अपने पोर्टफोलियो को भी ग्रो होता देखना चाहते हैं तो भैया फोकस crypto पे ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि जो डिप आएगा, जो करेक्शन अब आएगा वो फाइनल होगा। और इसमें अगर मौका गवा दिया तो भैया एंटरटेनमेंट लीजिएगा, मनोरंजन कीजिएगा, अगले एक डेढ़ साल crypto पंप होगी, बिटकॉइन पंप होगा, उसको आनंद लीजिएगा, ठीक है। क्योंकि मैं रियलिटी पे बात कर रहा हूँ और बहुत सारे लोगों ने छः महीने के अंदर बस मनोरंजन किया है, चाहे उनकी गलती कह लीजिए, चाहे जानबूझ के कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, ठीक है। तो अगर आप ऐसा मनोरंजन चाहते हैं तो कंटिन्यू बिजी रहिए जहां आप हैं। और अगर आप सही में चाहते हैं तो टाइम दीजिए crypto को, ठीक है। बिना टाइम दिए crypto से आप कुछ नहीं लेके जा सकते, ये भी कहीं ना कहीं बहुत ज़रूरी है। तो I hope इस वीडियो में आप बहुत सारे लोग समझ गए होंगे। तो चॉइस, डिसीजन सब आपके हैं, ठीक है। फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, रिसर्च कीजिए, बिना रिसर्च के कुछ मत खरीदिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।